होनहार बिर्वान के होत चिकने पाद ये कहावत दिल्ग के गाउं बहज के गरीव निर्दन परिवार के कक्षा पांच में पढ़ रहे चात्र चंद्रभान पर शत्र परतिशा सही बैठ रही है बारा वर्ष ये चंद्रभान के स्केच बनाने की कला को दिन प्रती दिन प्रिसिद्धी मिलती जा रही है शोशल मेडिया पर उसके बनाए हुए चित्र चात्र की है पुच्चमाद्मिक विध्याले बहज का चात्र नाम चंद्रपाल पेटा देखो यह है बहुमों की प्रतिवा का धनी है और यह है इसकी चित्रकला का एक नमूना देखिए इसने महराजा विश्वेंद्र सिंग जी जो की कैबिनेट मंत्री है जने किसे परचय की आवशक्ता नहीं है उनका कितना सुन्दर चित्रांकन गिया है और इसने ये चित्रांकन केबल इंसीमित साधनों एक पैंत्सिल है और ये है इससे ये बिटा इससी का करते हो आप कि ये ग्लेंड कर दो के और बिटा इससे इससे डाख करती है पोके बिटा ठीक है और इससे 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 इसने इतना सुंदर चित्रांकन किया है देखिए यह बस एक चित्र को बगल में रखता है उसे देखकर हुबवू बिल्कुल जैसा चित्र है इसने वैसा ही और मात्र एक घंटे में यह चित्र इसने तयार किया है देखिए इस बच्चे की प्रतवाद बटा आपकी एज कितनी इस बच्चे की एज जो है वो दस साल है और कक्षा पाच का छात रहे हैं बिल्क के गाउं वहज के राज किये उच्च मादमी विध्याले में कक्षा पांच में पढ़ने वाले चात्र चंद्रवान अपने सीमित साधुनों रूल रवर्ण स्केच ब्रेश की साहिता से पिछले छे वर्षों से जीवंतर चित्र बना रहा है और दिन पर दिन उसकी कला निखरती जा रही है हाली में उसने राजिस्तान के परेटन मंत्री विश्वेंद्र सिंग का भवी स्केच बनाया था उसने कहा कि वह भी भारत का बड़ा चित्रकार बनना चाहता और मुख्य मंत्री अशोग गैलोत परधान मंत्री नरेंद्र मोधी का स्केच बनाना चाहता है उसने कहा कि अगर उसे उच्छी कोटी की गाइडेंस मिले तो वह भी अपने देश का नाम रोशन कर सकता है और भाववली, और गुलेरी, और अख्छिकमार अगर्ण जयतस अब बाएं हाई है तो यह पेंटिंग की पेंडना आपको कहां से अपने आप कर रहे हो वह मैं अपने आपको आपको इंटरेस्ट है तो बच्छा पन से वह मुझार विद्याले का 5 में का शात्रच चंडरपुल. लगवग 2 मीने पहले मेरी नजर में आया था. छित्रकारी का अच्छा सौख है। काफी लमए समय से छित्रकारी कर रहा है, जैसे ही मेरी नजर में आया तो मैंने का था कर आने ता हुआ प्रयास किया। और यही कामना है कि उपने बाविश में अच्छा हुकामाशना है